नमस्कार दोस्तो भारतियर सोई में कई परकार के मसालों का इस्तिमाल किया जाता है यह मसाले भोजन को स्वाधिश्टो बनाते ही हैं साथी इन मसालों में मौजूद और शद्य गुन हमारे शरीर के लिए भी लापतायक ayffen इनी मसालों में से एक है बडिए इलाइची या काली इलाइची बड़ी इलाइची का प्रियोग नमकीन और मीठे पकवानों वो मिठाईयां बनाने में किया जाता है बड़ी इलाइची की सबसे अधिक पैदावार भारत के किरला, तामिलनाडू और करनात्क में होती है का प्रयोग वा सेवन करना शुरू कर देंगे बड़ी इलाची के फाइदेवा औशध्य गुन बड़ी इलाची खाने से नहीं होंगे सांस के रोग बड़ी इलाची में सांसमंदी रोगों से दूर रखने वा बचाने के गुन पाए जाते हैं खास कर अस्थमा और फेफडों के संकुचन जैसी समस्याओं में बड़ी इलाची का सेवन रहत देता है इसके अलावा सरदीवा खांसी में भी बड़ी इलाची का सेवन करने से फाइदा होता है पेट के लिए है फाइदे मंद पेट की समस्याओं में बड़ी इलाची का सेवन फाइदे मंद रहता है पेट में जलन वा एसिडिटी होने पर बड़ी इलाइची का सेवन करने से आराम मिलता है इसके अलावा पाचन तंतर में गड़ बड़ी होने पर भूख ना लगने पर और कब्ज होने पर बड़ी इलाइची का सेवन वा प्रयोग करने से फाइदा होता है मूतर समंदी समस्याओं में फायदे मंद है बड़ी इलाइची मूतर समंदी समस्याओं से राहत पाने के लिए बड़ी इलाइची का प्रयोग एक औशधी के रूप में प्राचीन समय से होता आ रहा है बड़ी इलाइची को प्राकृतिक मूतर वर्धक माना जाता है इसके सेवन से मूत्र की मात्रा बढ़ती है क्योंकि सही मात्रा में मूत्र त्याग करने से गुर्दों की समस्याओं से बचा जा सकता है इसे गुर्दों में मौजूद हानी कारक्तत बाहर निकल जाते हैं कैंसर से करे बचाव बड़ी एलाची में कुछ ऐसे एंटी एक्सिडेंट वा ततो पाय जाते हैं जो कैंसर जैसे भ्यानक रोग से बचाव करते हैं ये एंटी अक्सिडेंट्स कोशिकाओं को नुकसान पहुंचाने वाले फ्री रेडिकल्स को बढ़ने से रोकने के साथ साथ खतम भी करते हैं बड़ी इलाइची का नेमित रूप से सेवन करने से कैंसर की संभावनाओं को कम करते हुए इस जानलेवा रोक से बचा जा सकता है खून के सही संचार वा प्रवा के लिए लाब दायक है बड़ी इलाइची शरीर को स्वस्त रखने के लिए खून का संचार वा प्रवाह महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है अगर खून के प्रवाह में चर्बी वा वसा के कारण कोई रुकावट आ जाए तो शरीर को कई परकार के रोग घेर लेते हैं बड़ी इलाइची के सेवन से शरीर में खून का प्रवाह सही रहता है बड़ी इलाइची में मौजूद एंटी आक्सिडेंट पूरे शरीर में आक्सिजन को सही धंक से पहुंचाने में मदद करते हैं जिसके कारण खून शरीर में सही धंक से संचरन करता है मुवा दांतों के लिए हैं लाबदाइक बड़ी इलाची में केल्शियम भी प्रयाप्त मात्रा में पाया जाता है इसके नेमित सेवन से दांतों की समस्याओं में फायदा होता है और दांत भी मचबूत बनते हैं साथ ही मसूणों के रोग भी ठीक होते हैं इसके अलावा बड़ी इलाइची के सेवन से मुह की दुरगंद भी दूर होती है क्योंकि बड़ी इलाइची में प्राकरितिक रूप में खुश्पू पाई जाती है बड़ापे के लक्षनों को करे कम बड़ी इलाइची के नेमित सेवन से समय से पहले दिखाई देने वाले बड़ापे के लक्षनों को कम किया जा सकता है इसके सेवन से चहरे पर चमकाती है और साथ ही तोचा समंदी समस्याओं में भी फायदा होता है कई परकार के सौंद्र उत्पादों में भी बड़ी इलाइची का इस्तिमाल किया जाता है तनाव को करे दूर आज की भाग दोड भरी जिंदगी में व्यक्ति को चिंता होना आम बात है कई बार व्यक्ति अकेले पन का शिकार होने के कारण डिप्रेशन में चला जाता है इलाइची का सेवन करने से तनाव से मुक्ती मिलती है इसके लिए इलाइची को चबाने से या इलाइची वाली चाय पीने से फाइदा होता है क्योंकि इसके सेवन से हार्मोंज में परवर्तन होता है और तनाव दूर होता है बलड प्रेशर को करे कंट्रोल इलाइची के सेवन से बलड प्रेशर कंट्रोल में रहता है इसमें मौजूद पोटेशियम और फाइबर बलड प्रेशर को नियंतरित रखते है इसके लिए खाने के बाद बड़ी इलाइची का सेवन करना फाइदे मन रहता है हिचकी को करेब बंद हिचकी आना एक काम बात है लेकिन इसे रोकने के लिए इलाइची का सेवन लापताइक रहता है हिचकी आने पर एक इलाइची को मुँ में रखकर चबाने से थोड़ी दिर बाद ही हिचकी आनी बंद हो जाती है बालों को बनाए काला वा घना बड़ी इलाइची में मौजूद ततो बालों को पोशन देते हैं बड़ी इलाइची के सेवन से बाल काले, घने, लंबे वा मजबूत बनते हैं बड़ी इलाइची के नुकसान बड़ी इलाइची का प्रयोगवा सेवन सीमित मातरा में करना चाहिए जहां इसके सेवन से कई परकार के लाव होते हैं वही नुकसान भी हो सकते हैं इसके अधिक सेवन से अलर्जी हो सकती है कुछ लोगों को तो इसके सेवन से 77 समस्याई हो सकती है और शरीर पर खारिश वा लाल धब्बे हो सकते है इसका अधिक परियोग पत्री का कारण भी बन सकता है क्योंकि मानव शरीर इलाइची को पूरी तरह से पचा नहीं सकता इलाइची के अधिक सेवन से मुह में शाले हो सकते हैं किसी दवाई के साथ इसका सेवन नुकसान दाइक हो सकता है इससे दवाई का आसर कम वा खत्म हो जाता है सो दोस्तो यह थी इलाइची के आशधियो गुनों से जुड़ी जानकारी हर दिन नए और बेहतरिन वीडियो देखने के लिए चैनल T5 हिंदी को जरूर सब्सक्राइब करें और इसी तरह के बेहतरिन आर्टिकल्स पढ़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में दियेगे लिंक को क्लिक करें जुड़े रहे चैनल T5 हिंदी के साथ